आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
इकतीस दिसंबर यानी कि साल का आखिरी दिन साप्ताहिक बंदी होने के चलते ताजमहल बंद रहा। आपको बता दें, जिसके चलते साल के आखिरी दिन पर्यटक ताज का दीदार नहीं कर सके। हालाँकि ताज को दूर से निहारने के लिए मेहताब बाग एक अच्छा विकल्प साबित हो रहा था।
ताज का दीदार करने आए पर्यटकों के लिए वर्ष का अंतिम दिन मायूसी भरा रहेगा। 31 दिसंबर को अपने परिवार के साथ ताजमहल घूमने का प्लान बना रहे हैं तो भूल जाइए। शुक्रवार को साप्ताहिक बंदी के चलते ताजमहल बंद रहेगा। सैलानियों को बाहर से ही स्मारक देखना होगा। हालाँकि ताज का दीदार करने आए पर्यटकों के लिए मेहताब बाग और लाल किला एक अच्छा विकल्प है, क्योंकि दोनों ही जगहों से ताज को निहारने का अपना अलग ही मजा है। हालाँकि इसे संयोग ही कहेंगे कि वर्ष 2021 के पहले दिन भी ताजमहल बंद था और अंतिम दिन भी बंद है। वर्ष 2021 में 1 जनवरी को शुक्रवार था और 31 दिसंबर को भी शुक्रवार है। शुक्रवार को साप्ताहिक बंदी के चलते ताजमहल बंद रहता है। इससे ताजमहल के कदरदान न तो नववर्ष का स्वागत स्मारक का दीदार करते हुए कर सके थे और न ही साल को विदा कर सकेंगे। इससे नववर्ष के अंतिम दिन ताजमहल देखने का ख्वाब पालने वाले पर्यटकों में मायूसी है। शनिवार व रविवार को स्मारक में भीड़ उमड़ सकती है। शुक्रवार को आगरा आ रहे पर्यटकों के लिए चंबल सेंचुरी, सूर सरोवर बर्ड सेंचुरी व अन्य ऐतिहासिक इमारतों का दीदार करना बेहतर रहेगा। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।